मेरे चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you. Hey my YouTube family, very very good morning. तो मॉर्निंग का टाइम है और हम मॉर्निंग में ही चले थे भगवान शिव के दर्शन करने के लिए। तो हमारे गांव से नज़दीक ही एक आ, मतलब प्राचीन ही बोल सकते हो, तो प्राचीन मंदिर है। वैसे तो मंदिर नया है बट इसकी जो स्थापना है ना वो पुरानी है। तो कहा जाता है कि ये जो मतलब ये जो मंदिर है ना वो नदी के बीचों बीच था। तो पहले यहाँ पर मंदिर नहीं था, अभी मतलब बनाया है। तो ये जो यहाँ के अंदर की जो प्रतिमा है, वो जो शिवलिंग है ना, वो नदी में बहकर ही आया था। तो बस वही यहाँ पर स्थापित किया है। और ये मंदिर का जो काम है ना वो अभी अभी किया है। तो पत्थरों से बहुत अच्छे तरीके से ये मंदिर बनाया है। और ये बीच नदी में, मतलब नदी के बीच में ही था ये मंदिर, बट अभी इतना ज़्यादा मतलब ये नहीं है। तो नदी के किनारे पर दिखाई देता है, जैसे कि मतलब नदी का जो बहाव है ना वो कम हो गया है। जब ज़्यादा बहाव होता है तो ये मंदिर जो है ना वो भी नदी के अंदर आ जाता है। तो ये देखिए कुछ इस काइंड ऑफ का है ये मंदिर। तो बहुत अच्छी तरीके से बनाया गया है और गांव के बाहर है ये। तो यहाँ पर कोई आता जाता नहीं, आजू बाजू में सब खेत वगैरह है। तो यहाँ पर मैं अभी ना पानी की तलाश कर रहे थे, क्योंकि हमने पानी नहीं लाए थे घर से, क्योंकि हमें लगा यार ये मंदिर जो है वो खेतों में, मतलब खेत है आजू बाजू में, तो पानी मिल जाएगा वहाँ पर। तो बस यहाँ पर वो ढूंढ रहे थे पानी कहीं मिल जाए। तो यहाँ पर तो उनको पानी नहीं मिला था। फिर वो चले गए थे थोड़े से, मतलब बाइक पर चले गए थे थोड़े दूर। तो वहाँ पर एक तबेला था, तबेला के अंदर से उन्होंने पानी वगैरह भर के लाए थे। तो ये देखिए मैं तब तक आपको दिखाती हूँ। तो ये जो शिवलिंग है ना, ये जो शिवलिंग का आकार, मतलब ये पत्थर में शिवलिंग जैसे बना हुआ है ना, ऐसा के ऐसा ये पत्थर है ना। तो ये पूरा जो शिवलिंग है ये नदी में बहकर आया था। तो यहाँ के जो गांव के लोग हैं तो उन्होंने देखा और फिर इसकी पूजा वगैरह करने लग गए। फिर थोड़ा सा मतलब गांव के लोगों को भी अच्छा खासा मतलब फ़ायदा होने लग गया। तो उन्होंने फिर यहाँ पर स्थापना कर दी और स्थापना करने के बाद ना यहाँ पर मंदिर वगैरह बनाया गया। तो बस यही है इस महादेव की कहानी। तो हमारा आज प्रदोष है तो हमने सोचा कि चलो आज हम चले जाते हैं मतलब कोई भी महादेव पर जा सकते हैं। तो हमने इस वाले महादेव पर आना हमारा बहुत दिनों से मतलब सोचा था। तो बस हम आ गए हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारी पूजा चल रही है और मैंने ना अपना स्कार्फ भी नहीं उतारा था क्योंकि ये बैठ गए थे और फिर मैं भी जल्दी जल्दी मैं भूल ही गई कि मुझे स्कार्फ उतारना है। तो उसके बाद मैंने अपना जो स्टॉल है, स्कार्फ है, वो उतार लिया था। तो यहाँ पर हम बेल पत्र वगैरह जो जो शिव जी को लगता है वो हम चढ़ा रहे थे और आप देख ही सकते हो। तो यहाँ का जो व्यू था, यहाँ का जो वेदर था ना, वो इतना अमेजिंग था, इतना मस्त लग रहा था। तो हम तो ना यहाँ पर मतलब काफ़ी देर तक बैठे थे, बहुत अच्छा लग रहा था हमें। और यहाँ पर फ़ोटो शूट भी करवाए थे हमने, बहुत अच्छा लग रहा था। तो ये देखिए यहाँ का ये पूरा व्यू मतलब इसके आजू बाजू का जो परिसर है ना, वो पूरा ग्रीन ग्रीन था मतलब पूरे झाड़ वगैरह और हरा भरा था तो बहुत अच्छा लग रहा था। तो ये नीचे जो नंदी है, वहाँ का व्यू है। खुशी ने यहाँ पर थोड़ा सा शूट करा था तो मैंने ये भी ऐड कर लिया है, आप देख ही सकते हो। बाद ये पत्थर से बनाए हुए ये जो ऊपर का ये है ना आ, मतलब इसके जो ये बोलते हैं सीढ़ियाँ वो, और उसके बाद अंदर ये ऐसे कुछ लगता है तो कितना मस्त लग रहा है। फिर हम थोड़ी देर बैठे थे तो गपशप गप्पा लड़ाए मतलब गपशप करी और यहाँ पर खुशी देखिए, ये जो घंटी है ना उसे बजाने की कोशिश कर रही थी। तो यहाँ पर मैं कैमरे में देख रही थी तो मुझे कुछ दिखाई दिया कि इनके ना सिर पर कुछ लगा है तो फिर मैं उसको हटा रही थी। मुझे लगता है कि चावल ही था तो बस हटा दिया था हमने। और उसके बाद फिर मैं और मेरी बेटी हम घूम रहे थे यहाँ वहाँ। फिर खुशी को ना झाड़ू दिखाई दिया तो खुशी बोलने लगी, मम्मा मैं झाड़ू लगा लेती हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा गाँव के बाहर है मंदिर तो ज़्यादा कोई आता जाता नहीं है। और आप देख ही सकते हो यहाँ पर ना तो भीड़ है ना तो कोई लोग है, बस हम ही थे। तो इस वजह से ना यहाँ पर थोड़ी सी मतलब है झाड़ वगैरह सारे कुछ तो उसकी पत्तियाँ वगैरह उड़ के तो आ जाएँगी ना यार। हम अगर एक दिन घर साफ़ ना करें तो गंदा हो जाता है। उसी तरह से इस मंदिर में तो कोई साफ़ सफाई करने वाला नहीं, कोई देखभाल करने वाला नहीं, तो फिर थोड़ा सा यहाँ पर गंदा हो रखा था तो मेरी बेटी ने पूरा साफ़ कर लिया था। और मैं भी यहाँ पर उसको बोल रही थी कि बेटा अच्छे से झाड़ू लगा लो, क्योंकि उसे अच्छा लगता है ऐसे ये करना। और यहाँ पर मैं पूरी चारों तरफ मैंने जहाँ जहाँ मुझे अच्छा लगा ना वहाँ शूट कर रही थी। और मैं हबी को बोल रही थी कि यहाँ पर फ़ोटो शूट करवाने के लिए कितना मस्त वेदर है, कितना अच्छा व्यू है और बैकग्राउंड कितना मस्त है, वही बातें हो रही थी मेरी। तो बहुत अच्छा लग रहा था। और प्रदोष के दिन हम कोई भी एक महादेव पर जाते हैं तो हमारे यहाँ पर भी महादेव का मंदिर है, दो तीन है वैसे तो।
बट आज मुझे इस वाले महादेव पर आना था तो बस आ गए हम। और अच्छा लगा यहाँ से वापस जाने का मन नहीं कर रहा था। तो एक ही आदमी बैठा हुआ था, आप देख सकते हो झाड़ के पास। तो वही एक आदमी था जो कि हमारे आने से पहले दो तीन लोग थे, बट वो चले गए थे। तो एक आदमी जो था ना, वो बैठा था। तो मुझे लगता है कि वो यहाँ की देखभाल वगैरह करता होगा शायद से। तो ये यहाँ पर मैं आपको घड़ी दिखा रही थी और ये देखिए कितना ग्रीन ग्रीन कितनी हरियाली नज़र आ रही है ना। तो बहुत मस्त लग रहा था मुझे तो यहाँ से निकलने का मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा था। बहुत देर तक हम वहाँ पर मतलब रुके और पता है खुशी को अगर मैं खाना वगैरह ले जाती ना, हमारा तो फास्ट था, बट खुशी ने खाना नहीं खाया था तो खुशी के लिए अगर मैं खाना ले जाती ना तो और टाइम वहाँ पर बिताते। पर खुशी जो है बोलने लगी कि मम्मा मुझे भूख लगी है, चलो घर पे। तो बस उसके बाद मैंने मेरे हबी का नमस्कार वगैरह करा और फिर उतर गए थे हम नीचे। तो ये देखिए, ये है नदी। तो ये नदी में बहकर ये जो ये है ना शिवलिंग, वो बहकर आया था। तो बहने के बाद मतलब वो किनारे पर आ गया तो लोगों ने देखा और उसे फिर यहीं पर स्थापित कर दिया। तो ये पूरी यहाँ तक नदी थी, बट अभी ना ये यहाँ पर मतलब जंगल वगैरह ऐसे ये हो चुका है, झाड़ वगैरह आ चुके हैं इस वजह से। तो बस यहाँ पर आ चुके हैं हम घर पर और हमारे घर से ना बस दस मिनट का रास्ता है बाइक पर जाने से। तो मतलब दस ही मिनट लगते हैं। तो उसके बाद मैं खुशी को बोल रही थी कि बेटा मुझे भी पानी लाओ और कुछ खाने को भी लाओ। तो उसने मुझे फ्रूट्स ला के दिए थे, खजूर और केला लाए थे मेरे हबी ने। तो बस यही खाना है। आज का प्रदोष जो है ना मतलब ये जो प्रदोष मैं कर रही हूँ, ये सिंपल वाले हैं अभी, इसमें फ्रूट्स वगैरह चलते हैं। पहले जो मैंने प्रदोष करे थे, उस, वो हमारे संकल्प वाले प्रदोष थे तो उसमें हमने फ्रूट्स वगैरह कुछ भी नहीं मतलब सिर्फ़ पानी लेना था दिन में, और सिर्फ़ पानी पीना है, चाय वगैरह कुछ भी नहीं, ना दूध, ना जूस, ना चाय, ना कुछ ना कुछ ना। तो इसमें फ्रूट्स वगैरह खा सकते हैं, बस तीखा और नमक वाली चीज़ें नहीं खानी है। तो बस यही आपसे बात करनी थी कि हम गए थे मंदिर में। तो चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना। Bye bye.